नमस्कार बहुत स्वागत है आपका आप देख रहे हैं ग्रैंड धर्मा सनमार्ग 16 फरवरी बुद्धवार के दिन माघी पुर्णिमा मनाई जाएगी और इस बार आसलेसा नच्छतर और करकरासी की युती होने से खास सेयोग भी बन रहा है धार्मिक मानेता है कि माघी पुर्णिमा के दिन विसेश उपाय करने से मालक्षमी प्रसन होती है और अन्धन की भंडारे भरती है तो गंगासनान से भगवान विश्णू मालक्षमी की किरपातो प्राप्त होती ही है साथ ही जीवन में धन बैभव और सुक्षभाग भी बढ़ता है मालक्षमी के मंत्र का जब करने से धनाता है इस दिन परिवार में खुसहाली लाने के लिए आप स्री सुप्तम का पाठ भी कर सकते हैं मा को पीले पुस्प लाल रंग की सामगरी अरपित करें और मालक्षमी को सफेद मिठाई या खीर का भोग लगाए आपकी समस्त मनुकाम ना पूर्ण होगी चुकि मागी पुर्णिमा का सुपसे योग है तो तिल, गुड, घी, कंबल, वस्तर आप पांच तरह के अनाच का भी दान कर सकते हैं यहां तक कि इस दिन गाय का दान करना भी उत्तम मना गया है अगर धन की ज्यादा मुस्किल हो तो 11 पीली कौडिया ले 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 उसको हल्दी से कलर करके लाल कपड़े पर रखकर मा लक्ष्मी को अरपित कर दें और अगले दिन इस कपड़े को अच्छे से बांध कर लपेट कर धन अस्थान पर रख दें अगर पहले से आपने किया है तो वापस से फिर से इसी परक्रिया को दोराए उसी कौड़ी के सहारे जीवन में धन बढ़ेगा लक्ष्मी स्थिर रहेगी तुलसी पे साम ने साम के समय घी का दिया जरूर चलाईएगा मा लक्ष्मी की कृपा बरसेगी सनातन धर में स्वस्तिक को परब्रम्व की संग्या दी गई है और पुरानों में स्वस्तिक को धन की देवी मालक्ष्मी और बुद्धी के देवता भगवान गनपती का परतीक भी माना गया है और स्वस्तिक जो है दो सब्दों से बनाया है सू और अस्ति जिसका अर्थ होता है सुभो कल्यान हो वैसे तो जोतिस में स्वस्तिक के कुछ अलग प्रियोग भी बताएंगे हैं जिने करने से जीवन की समस्त बाधाएं दूर होती है और धन भाने सवभाग अखंड लक्षमी की प्राप्ती होती है चुकि पूर्णिमाती थी है तो आपके घर में जो तुलसी के पौधे हैं उसमें लाल धागा जरूर बांधीजेगा मौली धागा पतला सा हलका डिला करके ही बांधना है आपको और बांधते समय आप अपने मन की मनोकामना जरूर कहें आपकी मनोकामना पूर्ण होगी और जब आप चुकि इस बार बहुत खास से योग में आया है चंदर करहन है हलांकि भारत में दिखाई नहीं देगा लेकिन फिर भी आप कोई भी सुमंगल कारे इस दिन ना करें तो उत्तम रहेगा और इस दिन अगर आप अशनान दान करते हैं तो असीम पुन्य भी प्राप्त होता है जीवन की मुस्किलें दूर होती है जो ग्रिहस्त जीवन में लोग हैं वो लोग आउले का चुर्ण लगाकर सरीर में असनान करें तो पुन्य मिलेगा जो लोग सन्यासी हैं वो तुलसी के पौधे की जड़ की मिट्टी सरीर में लगाकर असनान करें और भगवान स्री विश्णू के ओम अच्युताय नमः ओम केसवाय नमः ओम अनंताय नमः मंतरों का जब करें तो उत्तम है तो इस दिन मालक्षमी सबसे ज़्यादा प्रसंद ने रहती है जो की जीवन में खुसियां देती है तो इस दिन विशेश प्रयोग जरूर करें और सुवब पांच बजे से सुवब दस तीस तक मालक्षमी पीपल के बिख्ष पर निवास करती है इसलिए आप पीपल के बिख्ष में मीठा जल जरूर अरपित करें पुरानों में स्वास्तिक को लक्षमी और गनपती का प्रतीक माना गया है स्वास्तिक का अर्थ है संस्क्रीत में सुव और अस्ति जिसका अर्थ होता है सुव और स्वास्तिक से परिवार, धन, स्वास्त, समंदी समस्याएं भी कत्म होती है तो स्वास्तिक से कैसे आप तुमाम परिसानियों से छुटकारा पा सके आईए जानते हैं सबसे पहली बात तो अपने घर के मुखे दरवाजे पर आम के पत्तों का बंदनवार जरूर लगाईएगा आपने जो नौरातर में लगाया है उसको खोल कर अटा दे और फ्रेस आम के पत्तों का बंदनवार लगाईए या असोग के पत्तों का भी लगा सकते हैं इसके बाद घर के मुखे दरवाजे पर बाहर की तरफ से हल्दी और चावल यानि चावल थोरा सा आप लेकर भीगो लें और उसको पीस कर पेस्ट बना लें उसमें हल्दी डाल कर एक चुटकी आप इसी घोल से घर के मुखे दरवाजे पर बाहर की तरफ से स्वस्तिक बनाए या तो उपर में बीचो बीच बनाए या फिर दोनु तरफ बनाए अगर हल्दी चावल का नहीं बनाते हैं तो सिंदूर में तेल या फिर घी मिक्स करके भी आप बना सकते हैं ये स्वस्तिक आपके जीवन में सुपता को बढ़ाएगा नकात्म कुर्जाओं को दूर करेगा और मा लक्षमी और गनेश जी की किरपा भी बरसेगी तो स्वस्तिक का निसान जो होता है जीवन में सिर्फ मंगल ही लेकर आता है और कुछ नहीं अब घर के मंदिर में जब आप पूजा पाट कीजिएगा जब आप दीपक जलाते हैं पूजा करने के समय तो क्या करें देखिए पहले तो एक बात जालने जब आप स्वस्तिक बनाएगा तो दो खड़ी रेखाएं जरूर डालिएगा ये स्वस्तिक को बांधता है अगर आप स्वस्तिक बना देंगे खड़ी रेखाएं नहीं डालेंगे तो लक्ष्मी स्थिर नहीं रहेगी पैसे इधर से आएंगे उदर से निकल जाएंगे और आप चाहते हैं अगर पैसे ठीक है तो दोनों तरफ दो खड़ी रेखाएं जरूर बनाएगे ये जीवन में विस फिर आप सिर्फ चाबल ही रख दें पांच दाने और उसके उपर दीपक जलाएं अगर चाबल भी नहीं है तो आप यहां पर फुलों की पंखुडी रखकर फिर दीपक जलाएं तो आपकी मनों कामना जल्दी पूरी होगी अब चुकि ये तीथी बहुत खास है इसलिए आ पूरे घर में चुड़काओ करें बांकी बचा हुआ पानी घर में भी बाहर में भी याद रखिए बांकी बचाओ पानी पौधे में डाल दें एक दम से देखिएगा सांत महसूस करेंगे खुद को दूसरी बात इस प्रयोक को करने के बाद आप पातर में पानी ले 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 और इसको अपने घर के मुख्य दरवाजे के अंदर डाहिने तरफ रखे यानि घर से आप बाहर निकलेंगे तो आपके हाथ जो डाहिने तरफ होंगे ने उसी साइड रखे और ये पातर मिट्टी का भी हो सकता है आपके घर में जो भी बढ़ताना है आप ओही ले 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 लोटा भी हो सकता है तो इसको रख दे और उसके नीचे भी स्वस्तिक बना up रखेंगे पानी रखेंगे फूलोंवाली स्वस्तिक बना रहे तो इस तरह से जल है जो आपने पूलों की पंख़ुणी रखा इसको आपство कम से कम दो दिन रहने दीजेगा और वैसे तो आप पूरे मेहना जला सकते हैं पूरे साल रख सकते हैं ये अच्छा माना जाता है जल रखना वो आपके घर के सुपता को बढ़ाता है नकात्मा कुर्जा को जल ही सोक लेगा घर के अंदर नहीं आता है इसलिए रखा जाता है और जब भी सुम्मंगल दिन हो तो ये जल जरू रखें अब इसको दो दिन के बाद आप किसी पौधे में डाल दीजेगा फ्रेस रख लीजे अब एक खास प्रियोग जो आपके मननत को पुरा करेगा अगर लंबे समय से कोई ऐसी मनोकामना है जो पूरी नहीं हो पा रही है नोकली नहीं लग रही बैपार नहीं चल रहा बिबार नहीं हो आपका घर नहीं बन पा रहा है तबान तरह की परिसानिया होती है संतान का सुक नहीं है तब घी में सिंदूर मिक्स कर ले थोड़ा सा और लेकर पास के किसी भी मंदिर में चले जाए मंदिर के दिवाल पर एक उल्टा स्वस्तिक बना दे अपनी समस्या कहें और घर चले आई बिना पीछे मुड़े मंदिर की दिवाल पर बाहर की तरफ से भी बना सकते हैं अंदर की तरफ से भी बना सकते हैं ठीक है अब जब आपकी मनों कामना पूर्ण हो जाए तब आप फिर से मंदिर जाए अब मान लेते हैं आप उस जगा नहीं है कही और रहते हैं कोई बात नहीं जहां रहते हैं वहीं जरूर बना दें अगर आपके मननत पूरी हो जाती है तो कई बाल क्या होता है आपको सपने अच्छे नहीं आते नीद नहीं आती परिशान ही जादा है तब सूने के पहले अपनी तरजनी उंगली जिसको हम ब्रसपती की उंगली कहते हैं इंडेक्स फिंगर कहते हैं आप हव के बाहर अगर आप चुकि हमने कहा कि आपको स्वस्तिक बनाने के लिए से देवी देपता भी खुष रहते हैं मनो कामनाएं पूर्ण होती है और घर में जब आप मा की मुर्थी को अस्थापीत करें या किसी भागवान को तो स्वष्थिक बना कर उस पर मुर्थी अस्था बना दें तो आपका ब्यापार अच्छा चलेगा और किसी का नजर भी आपके ब्यापार को नहीं लगेगा तो इस दिन आप जो भी प्रियोग करेंगे उसका आपको फल जरूर मिलता है दान जरूर कीजेगा ताकि करोरो गुना अधिक फल मिले और अगर आप गले में स्वस् स्वस्तिक धारन नहीं करना चाहिए क्योंकि उसमें उर्जा बहुत होती है और वह उर्जा चारों तरफ बिखर जाएगी अगर आप चाहते हैं सही तरीके से स्वस्तिक का लाब मिले तो गोल घेरे के अंदर जो स्वस्तिक है उसी का लॉकेट लाइए और इस दिन मालक्ष स्वस्तिक के दोनों तरफ जरूर बनाईए ताकि लक्षमी स्थिर रहे धन्यवाद फिर मिलेंगे